देखिए दोस्तों, जैसे कि मैंने आपको बताया था कि जिनके रिजल्ट में आरएलवी शो हो रहा है, ठीक है, उनकी बोर्ड नई लिस्ट जारी करेगा। तो अभी बोर्ड अभी अभी बोर्ड ने एक नोटिस जारी किया है, आपको दिखा दूं मैं, इक्कीस बारह दो हज़ार बाईस का है। इसमें क्या बताया गया है कि जिनकी वेरिफिकेशन सोलह बारह दो हज़ार बाईस और सत्रह बारह दो हज़ार बाईस को नहीं हुई थी, किसी कारणवश टेक्निकली कुछ एरर आ गया था, ठीक है, उसके कारण नहीं हो पाई थी, उनको दोबारा मौका दिया जाता है। साथ ही जिनके रिजल्ट में आरएलवी लिखा आ रहा है, अब उनका लिस्ट में नाम हो या ना हो, उन सभी को भिवानी बोर्ड कार्यालय पहुंचना है। और कब पहुंचना है और कौन कौन सी डॉक्यूमेंट लेकर पहुंचना मैं आपको बताता हूँ। देखिए, आपको पहुँचना है बाईस और तेईस दिसंबर को। जी हाँ, कब पहुंचना है? बाईस और तेईस दिसंबर को। और क्या क्या डॉक्यूमेंट लेकर जाना है, देखिए यहाँ दिखाया गया है, इसमें लिखा है साफ कि बाईस और तेईस दिसंबर सुबह नौ से शाम पाँच बजे तक अवसर दिया जाता है और ये आपके लिए अंतिम अवसर है। इसके बाद किसी की कोई पैरवाई नहीं होगी, कुछ भी नहीं सुना जाएगा, ठीक है। तो क्या करना आपको, बाईस और तेईस दिसंबर को सुबह नौ से पाँच बजे तक वेरिफिकेशन करवाना है, ठीक। इसके लिए क्या क्या डॉक्यूमेंट लेकर जाना है आपको, एक तो आपको लेकर जाना है अपना मूल आधार कार्ड, एक आपको अपना एडमिट कार्ड, साथ ही दो फोटो, समझ गए ना क्या क्या। एक तो आपको लेकर जाना अपना एडमिट कार्ड, जो आपका एडमिट कार्ड था, दो कॉपी लेकर जाना भाई इसकी। एक आपका आधार कार्ड, क्या लेकर जाना आपको, आधार कार्ड, और क्या लेकर जाना आपके दो फोटो, दो लेटेस्ट फोटो आपके नहीं, समझ गए ना। तो ध्यान रखना ये अंतिम मौका है, इसके बाद आपको कोई मौका नहीं मिलेगा। और आरएलवी वाले स्टूडेंट विशेष रूप से ध्यान दें, जिनका आरएलवी आया हुआ है उनका लिस्ट में नाम हो या ना हो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, वे सब पास तो है, लेकिन पास तभी होंगे जब वेरिफिकेशन कंप्लीट करवाएंगे। इसके लिए आपको क्या क्या किसकी जरूरत की किस किस चीज़ की जरूरत पड़ेगी, एक तो आपको अपना एडमिट कार्ड, समझ गए ना, एक तो आपको अपना एडमिट कार्ड, साथ ही आपका आधार कार्ड और दो फोटो। इसके साथ ही आपको अपना मोबाइल नंबर भी लेना होगा। मोबाइल नंबर, क्या मोबाइल नंबर, क्योंकि इस पर एक संदेश आएगा, उससे वेरिफिकेशन कंप्लीट होगा। मोबाइल नंबर वही होना चाहिए जो आपने फार्म में दिया था, जो रजिस्टर था। अगर वो रजिस्टर नहीं है तो आपको प्रॉब्लम हो सकती है, दोबारा फिर आपको रिजल्ट रुक सकता है। इसमें साफ साफ लिखा है कि आपको एक तो मूल का मूल आधार कार्ड, प्रवेश पत्र, मूल आधार कार्ड का मतलब है कि ओरिजिनल फोटोकॉपी नहीं लेकर जाना, एक आपको दो फोटोग्राफ लेकर जाने, साथ ही पंजीकृत मोबाइल फ़ोन जिस पर संदेश है, ठीक है, वो लेकर आपको जाना है। अब आपका लिस्ट में नाम हो या ना हो उससे कोई मैटर नहीं करता, यानी आप सभी को भिवानी बोर्ड कार्यालय में पहुंचना है। अगर आप भिवानी बोर्ड कार्यालय में नहीं पहुंचे, वहां पर नहीं पहुंचे वहां पर, तो आपका कोई वेरिफिकेशन नहीं होगा और आपका रिजल्ट रोक दिया जाएगा। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। नई नई अपडेट के लिए, आपको स्क्रीनिंग टेस्ट के लिए जो भी है नई नोट्स सब मिलते रहेंगे और सब सूचनाएँ मिलती रहेंगी। एक बार दोबारा बता देता हूँ, बाईस और तेईस दिसंबर ये लास्ट चांस है भाई, मर्सी चांस आपके लिए। अगर इस बार आप चूक गए तो आपका रिजल्ट रोक दिया जाएगा, ठीक है। देखिए ये जो लिस्ट थी ना, ये तो बोर्ड ने वो लिस्ट जारी की थी जिनका सोलह और सत्रह तारीख में वेरिफिकेशन नहीं हुआ था। सोलह और सत्रह दिसंबर को जो वेरिफिकेशन किया गया था ना iris biometric, उनका नहीं हुआ था, तो ये तो उनकी लिस्ट है। अब आपसे कोई मैटर नहीं करता कि आपको इस लिस्ट में नाम है या नहीं है, लिस्ट में नाम है नहीं है। आप सभी को जिसके रिजल्ट में आरएलवी लिखा आ रहा है, आपको अपने डॉक्यूमेंट लेकर भिवानी बोर्ड में पहुँचने हैं। दोबारा एक बार और सुन लो ध्यान से ही, ठीक है। आधार कार्ड एक तो आपका ओरिजिनल फोटोकॉपी लेकर नहीं जाना, कभी परेशान हो। आधार कार्ड और क्या एडमिट कार्ड, क्या आपका एडमिट कार्ड, और क्या लेकर जाना है आपके दो फोटो, ओरिजिनल लेटेस्ट फोटो, ठीक है जी। और क्या लेकर जाना, और आपका मोबाइल नंबर जो रजिस्टर्ड है वहाँ लेकर पहुँचे जल्दी से जल्दी, आपका वेरिफिकेशन हो जाएगा बाईस और तेईस दिसंबर में। वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। जय हिंद, जय भारत।